नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat और आपके साथ मैं हूँ शर्मिला चौहान। बिहार में कोरोना की दूसरी लहर भी आ चुकी है और बिहार सरकार की नींद भी उड़ चुकी है और इसको लेकर बिहार सरकार पूरी तरह से सचेत भी हो चुका है, जिसको लेकर pmch के तमाम स्वास्थ्यकर्मियों की छुट्टियाँ एक बार फिर से रद्द कर दी गई हैं। हम आपको बता दें कि कोरोना जब चरम पे था तब भी स्वास्थ्यकर्मियों की छुट्टियाँ रद्द कर दी गई थीं और अब जब कोरोना का दूसरा लहर आ चुका है तो फिर से एक बार स्वास्थ्यकर्मियों की छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है और इसी को लेकर pmch के कर्मियों ने आज जमकर हंगामा किया। कर्मियों का कहना है कि आज उन्हें साप्ताहिक छुट्टी नहीं मिली है, जिसका उन्होंने जमकर विरोध किया। तो आपको बता दें कि राज्य सरकार ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है और सरकार ने सभी स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टियां रद्द कर दी हैं और जिसको लेकर आज pmch में नर्सों ने जमकर बवाल काटा। वहीं आपको बता दें कि कोरोना को लेकर बिहार के मुखिया नीतीश कुमार ने भी शनिवार को जिला स्तरीय बैठक की और उसमें कई अहम दिशा निर्देश भी दिए गए। इसके साथ ही कोरोना को जांच के दायरे को भी बढ़ाने का निर्देश दिया गया। आरटीपीसीआर जांच को 70% बढ़ाने का निर्देश दिया गया, तो उसी के साथ 24 घंटे में जांच की रिपोर्ट आने का भी निर्देश दे दिया है। तो सीएम नीतीश कुमार ने कोरोना को लेकर एक अहम बैठक की और इसी को लेकर ये भी निर्देश जारी किया है गया है कि जो भी स्वास्थ्यकर्मी हैं उनकी छुट्टियां अब रद्द की जाएंगी, जिसको लेकर आज pmch में नर्सों ने जमकर बवाल काटा। नर्सों का कहना है कि पिछली बार सभी कोरोना वॉरियर के रूप में काम करते आए और आम लोगों की सेवा की, लेकिन आज उन्हें साप्ताहिक छुट्टी नहीं दी जा रही है। इसी से परेशान होकर उन्हें विरोध प्रदर्शन करना पड़ रहा है। बता दें कि pmch की नर्सों ने कार्य का बहिष्कार करते हुए अधीक्षक डॉक्टर I S Thakur के कार्यालय का घेराव किया और प्रदर्शन कर रही नर्सों ने ये मांग किया कि उन्हें कम से कम जरूरी अवकाश दिया जाए। इसके साथ ही आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रकोप के बीच बिहार स्वास्थ्य विभाग ने बड़ा फैसला लेते हुए राज्य के सभी डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टियां रद्द कर दी हैं। अस्पताल में पर्याप्त संख्या में डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की मौजूदगी सुनिश्चित करने के लिए विभाग ने यह फैसला लिया। इस संबंध में विभाग ने एक नोटिस भी जारी कर दिया है, जिसके बाद स्वास्थ्य कर्मियों द्वारा जमकर विरोध जताया जा रहा है। तो बता दें कि स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी नोटिस में ये कहा गया कि कोरोना वायरस से उत्पन्न द्वितीय चरण के संक्रमण के रोकथाम और इसके निरोधात्मक उपाय के लिए विशेष चौकसी और अनुश्रवण की आवश्यकता को देखते हुए राज्य के सभी चिकित्सा पदाधिकारियों, संविदा नियोजित सहित और राज्य के सभी स्वास्थ्य कर्मियों के सभी प्रकार की छुट्टियों को 5 अप्रैल तक रद्द कर दिया गया है। यानी वर्तमान में जो चिकित्सा पदाधिकारी स्वास्थ्य कर्मी अवकाश पर हैं, उन्हें अविलंब अपने कर्तव्य पर योगदान करने का निर्देश दिया गया है। तो बिहार में स्वास्थ्य विभाग ने पूरी तैयारी कर ली है कोरोना से निपटने के लिए और 5 अप्रैल तक स्वास्थ्य कर्मियों के, राज्य के तमाम स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है। और जो भी स्वास्थ्यकर्मी यानी जो भी चिकित्सा पदाधिकारी छुट्टी पर गए हैं, उन्हें अविलंब कार्य में लौटने की भी अनुमति दे दी गई है और एक ये निर्देश जारी कर दिया गया है। तो बता दें कि सीएम ने अपने अहम बैठक में भी यही सारी बातें कही और इसके साथ हम आपको यही बता दें कि कोरोना के लहर को देखते हुए फिलहाल ये फैसला लिया गया है कि राज्य में लॉकडाउन नहीं लगेगा और इसके साथ ये भी फैसला लिया गया है कि फ़िलहाल स्कूल कॉलेज बंद नहीं होंगे, यानी बच्चों की पढ़ाई जारी रहेगी। फिलहाल होली का समय चल रहा है तो छुट्टियां दी जाएंगी, लेकिन स्कूल कॉलेज को बंद नहीं किया जाएगा। ये तो वक्त बताएगा। और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी कहा है कि फ़िलहाल बिहार की स्थिति सामान्य है, तो कोरोना को लेकर ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जब कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ेगी तो उस हिसाब से फैसले लिए जाएंगे। इसलिए राज्यवासियों से ये अपील की गई है कि अफवाहों को ना फैलाएं। फिलहाल बिहार में स्कूल कॉलेज बंद नहीं होंगे और बिहार में लॉकडाउन की भी ऐसी कोई बात नहीं हुई है। इसी के साथ हम आपको ये भी बता दें कि बिहार के कई जिलों में कोरोना की संख्या बढ़ रही है। जैसे अगर मुजफ्फरपुर की बात करें तो मुजफ्फरपुर के कई जिलों में मैक्रो कंटेनमेंट जोन बनाया गया है। बता दें कि बिहार के मुजफ्फरपुर के कई इलाकों को मैक्रो कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया गया है, क्योंकि मुजफ्फरपुर में एक साथ कई कोरोना मरीजों के मिलने की पुष्टि हुई थी। इसी के साथ बिहार के कई इलाकों के, बिहार के तमाम जिलों के जिलाधिकारियों को भी सचेत कर दिया गया है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए dtv bharat.